और जबिल्लाहिमिन श्यताने जिम बिस्मिल्लार्मान रहीम कल मैं यहां सेप्टेंबर 23 को मेडिसन एविन्यू पे जहां इंडियन परेड होती है पाकिस्टानी परेड होती है और यह इस्लामिक मुस्लिम डेड परेड था वहां मैं परेड में शामिल हुआ वहां एक लड़का कोई मुस्लिम डाकुमेंटरी बना रहा था और वो कहा कि मेरा यूटूब पर आप देख सकते हैं मैंने उसमें भी अपने खेलात का इजहर किया मुजाकरे के तौर पर मुझे सद अफसोस है कि हमारे जो मुसल्मान है यहां अलहमदलिल्ला मैं जहां तक समझता हूँ पांच लाग से या साथ लाग तक मुसल्मान नियॉयर्क में है था सेवन मिलियन पॉपलेशन का यह शहर है सेवन एट मिलियन का उसमें साथ या आठ या पांच लाग पक्के रहे थे मुसल्मान लेकिन मुसलिम डे परेड में शामिल नहीं होते हर कोई जबके संडे है कारोबार भी ठप रहता आफिसेस बंद रहते उसके बावजुद कोई मुसल्मान मुसलिम डे परेड में नहीं आता हर साल इसी तरह रंज होता मुझे चंदी लोग आते उसकी वज़ा यह है कि अगर आप इ न्यूजर्शी भी लोग आते दूसरी जगह से भी आते न्युयर्क की यह मेडिसन आवनी की परेड में और उनके पास गानों का डैंस का एक्टर्स आने का एक अट्राक्शन लगा दियो लोग तो फिल्मी गाने होते फिल्मी डैंस होते फिल्मी कॉमेडी वे इस सदा से ब गेमिकरी वगरा और फिल्म एक्टर ग्रैंड मार्शल बन के आता इस वास्ते सबसे ज्यादा हुजुम इंडियन परेड में रहता और पाकिस्तानी परेड में भी ऐसा नहें रहता थोड़े लोगी आते क्योंकि उसमें भी ऐसा इंटर्टेन्मेंट नहें रहता जिस तरह से मेरे था तो इंसान सिर्फ इंडियन परेड बलके इंसान की तलाश सिर्फ फन है इंटर्टेन्मेंट है मनोरंजन है उसकी पूरी जिन्दगी में वही चाहता हूँ लेकिन पूरी जिन्दगी जवानी खतम बुड़ापा खतम बश्पन खतम इंसान खतम यह एक अखिकत को नहीं समझ रहा इसके बाद अल्ला ताला मनोरंजन रखा आपको हर महां पे जो है सिर्फ मनोरंजन करना है वो है जन्नत और उसका मनोरंजन आज के मुसल्मान को नहीं चाहिए इस वास्ते मैं कल पाकिस्तानी जो मुस्लिम डेपरेड है बड़ा रंच हुआ मुझे अब मैं एक खास बात बताता हूँ दो दिन पहले मैं हमारे यहां मेरे नेबर हुड में एक काला छे फिट का आदमी आफ्रिकन और एक काली औरत दोनों ठेरे वे थे और बुक्स दे रहे थे क्रिश्चान्डी के और वो देखे मुझे कह रहा है कि यह बुक में सब कुछ है वो बुक बता के मुझे बोला तो मैं पुछा कि क्या इसमें वो लिखावा है मैं उसे बात कर रहा था औरत बीच में आ पड़ी और वो मैं भड़क गया और मैं उनलों को जो है वन टू ले लिया और ऐसा लिया कि पूरी स्ट्रीट के नेबर हुट के सब देखने लगे मैं ने उसको बताया कि मैं जब भड़क जाता हूं तो शैतानों जैसा मेरे पास जो हराफ हो जैसा आदम खूर जैसा गुसा आ जाता है और मैं लगज से त॑बा कर लेता हूं फोरण और फिर नेक्स डे के लिए स्ट कोल रहने की कोशिश करता हूं और यह मेरे को मालूम है यह बहुत बड़ी गल्ती होती है मुझसे दो रकात नफ़ी नमास पढ़के त॑बा करता हूं मेरे पास तौबा का एक तरीखा है नमास पढ़ेता हो तो मैंने उससे पूछा कि इसा लिए सलम क्या तू सुन रहा है उसने का हाँ मैं सुन रहा है क्या तुझे यखीने की इसा लिए सलम सुन रहा है हाँ वो यह खिने मुझे, वो सुन रहें, तो फिर मैंने का, ईसा आले सलम सुने तो सुन, अल्ला ने इसा को पैदा किया, उसने का, थोड़ा और तश्री करेंगे, थोड़ा और मेरे को तफसरा जैसा या तर्जमे जैसा या जो है, आपके समझाने में और इजाफा हो सकता है, मु सुन रहें, और वो जवाब नहीं तेरे 1440 साल से, खुरान चैलेंज कर रहा, तो वो और बिच में पड़ी, तो मैंने उसका बताया, देख, तेरे पास प्रवेट पार्ट है, ऐ खातूर, ईसा आले सलम के मा के पास प्रवेट पार्ट था, बचेदानी, शरमगा, वहां से य निकले, उसने कहा कि मुहमत चली निकले, बेशक पूरे पार्गमर यह से निकले, इस वास से तो आप टाली कर सकते, मुशाबत क्या है? अल्ला ने मुहरम की शाहदत के दिन दस शाहदत के दिन हसेन हुसेन ही नहीं बल्के इसा अलेसलम को पैदा किया और अल्ला ने वही शाहदत मुहरम के दिन इसा अलेसलम को उठा लिया और मुहमस असाम पीर के दिन पैदा है और पीर के दिन परदा की अनнес आप इntकाल करगे यहा से जग़ा बाद़ लिए नवीस असाम तौ पीर का दिन है और यह शायदत का दिन है पैदा है और अगर तू बोल रही कि इसा अले सलाम बच्चे दानी से पैदा हुए तो ये खुदा कैसा हो सकते आदम तो बच्चे दानी से ने पैदा हुए गोर कर उनको मा भी नहीं है उन्होंने मां का सारा भी ने लिया और इसा अले सलाम छोटे हैं उनसे क्योंके आदम अले सलाम मा बाबी नहीं है इनको और इसा अले सलाम को मा है मा की मदद लिए छोटे हुए के नहीं और आदम बिना किसी की मदद लिए दुनिया में है तो बड़े हुए के नहीं लेकिन अल्ला ने इनको भी पानी से पैदा क और आदम को भी पानी से पैदा किया इस वास्ते शेतन गुरूर किया इसा अले सलम और आदम अले सलम से भी मैं बरतर हूं कि इस वास्ते का कि मैं आख से पैदा वा ये पानी से पैदा वे इसा अले सलम हो या आदम अले सलम हो लेकिन आदम अले सलम बचेदानी से नहीं है क्या जाब दे सकते बोलो एक मुसल्मान चालेंज दे रहाँ क्रिश्टन से बात करके मुझे साटिस्पाइग किये जैसा नहीं हाँ चाहे हो जाकर नायक हो या मरहुम एहमदी दर अरे लानती हो गोर करो इसा ले वो किता भी नहीं दी बैबल जिसकी यही माख़त से तुम से ओर वो कह रही थी मुझे तुमारी किताब में याने खुरान में तुमारा गाड कहता है कि पिछली बुक वालों से पूCHो पहले किताब वालों से पूछो यानि प्रिवियस बुक्स प्रिवियस बुक्स क्या है जोहर है खुरान है प्रिवियस में कबाला मिलेंगी प्रिवियस पेखंबरों की और आपको जो है तोरा मिलेगी जबूर मिलेगी इंजिलने मिलेगी जबूर अन लोगों ने अपने से बना लिया जबकि Allah तर अला तर्व इंजीन की तरह बोलने का मौख़ा दिया था दाओद सल्यम को तो वो करे अहले किताब वालों से फुचा पुराना तुम्हारा काड तुम्हारी किताब वालों से फुचा पुराना तुम्हारा काड तुम्हारी किताब वालों से फुचा पुरान के तो नहीं बोरा हो नहीं बोरी क्या ऐसा ले सालाम की बोले या रामा की बोला नई अए इसा को ने पाइ शीवा को शीवा या अब्रामा आया सामने नई कोई नी आसकता अगल क्यामत तक के हिंदू का खुडा क्रिस्टन का खुडा जोब ने दे सकता तो मैंने उसको बताया देख ये अल्ला है गार्ड है जिसने इसा को पैदा गई है ये खुरान में बोरा तू उसको मानती नए दूसरी बात ये है कि अल्ला कह रहा है मैंने पहले पैगंबरों को भेजा मुसा अलिए सलाम को दाओद अलिए सलाम को इबरहिम अलिए सलाम को तीनो डिलिजन जानते है जूईश और क्रिस्टन और मुस्लिम इबरहिम अलिए सलाम को फादर समझते हैं दीन इसलाम इबरहिम अलिए सलाम को इसलाम का समझते है तो अल्ला पैगंबरों का रिफरेंस गोहर गोहर और गोहर और फिर कबाला जैसी जो अब भी मौजुद है लेकिन हमारे पास सिर्फ दो किताबों का नाम आता है तौरत और जबूर का इंजील का आता है लेकिन अल्ला ने वो सईफो जैसा ही दिया था इबराहिम अल्यस्सलाम की जैसा चंद बातें करें क्योंके थेई आठावी साल और पूरा दिन नहीं दिये थे सिर्फ इसराइल के लिए आए थे बनी इसराइल के लिए आए थे इसा लिए तौमारा खुदा भेजा और किताबें भेजा तू मानती नहीं इसा लिए सलाम दो हजार साल पहले आए खुदा कैसा हो सकते जबके यहुदी मौजुद है इसा लिए सलाम को खुदा नहीं बोल रहा गवा है ना तेरे सामने जूईश है प्रेजेंट है यहां नहीं मानेगी तू सबसे एजान अल्ला ने खुरान में किया मैं इसलाम खुद करूँगा दस सिट हिंदू गे भाड़ में क्रिस्टिन गे यहुदी गे सरदार गे तेले ने खतम अल्ला ने कह दिया इसलाम खुबल करूँगा चालेंज और खुरान का चालेंज आज मैं अभी देखा छे मिनट पहले एक इन बी सी जो इंडिया का न्यूज चैनल है वो बताया कि 28 सेप्टेंबर को बाबरी मजजीद का फैसला होगा छे मेने मिनट पहले की न्यूज वाइरल हो गई और मैं न्यूआर्क में सुन रहा हूँ ये इंडिया की न्यूज है गौर करो हिंडू क्या राम पूरी दुनिया में मैं गाड हूँ बोल सका गौर करो सनतन धर्मा क्या विश्नू पूरी दुनिया में बोल सका मैं गाड हूँ गौर करो शेतानों शेतान गनेश को तुम बोलते हो के वो लाड है हाती का चेहरा है और अबा बील सूरे अलफील के खत में अल्ला ने इन हाती वालों को मार दिया हाती का गाड अगर होता तो हातीयों की हिवादत करता अगर अबरा जो है चर्च को बना के काबे को शहीद करने आया था तो अल्ला ने पनिश्मन्ट दिया नभी सिलासम दुनिया में आने से पहले पचास दिन पहले का वाक्या है अबू मुतलिब मुझूद थे उन्होंने अपने उंटों को अबरा मुझे दे दे मेरे है वो औ अबर अर्दिया और पूरी दुन्या के अंधर आज लाइफ टेली कास सोरे ऑलफील पूरी दुनिया में सुने आ जारा मकह और म्का और मदीने का चैयल 71 तुम मसल्मान हो तो समझोगे ना मेरी बाते तुम मसल्मान खाली नाम के हो खुरान कहरा है इस पहुस्ने तुम मेरे वीडियो को समझे सकते और मेरी असल बातों को दुनिया में फैलाने सकते, इस वाज़ थे कि मैं जो डर्ट के साथ जी रहा हूँ, चंद ही दुनिया में जाएंगे जैन्नत में अल्ला कहा, और चंदी लोग मेरे वीडियो समझते हैं, और फैलाते हैं, और दूसरों तक बात अब सोचो मंदिर का जो खिस्सा है बावरी मस्जिद का 28 को फैसला होगा क्यूंकि उसमें कहा जा रहा कि मस्जिद में पर्टिकुलरली कंपल से नहीं है कि मुसल्मान नमास पड़े अब हिंदू से पूछो क्या गीता में लिखावा है कि राम की मंदिर बनाओ या विदास में लिखावा है राम की मंदिर बनाओ क्या राम आके बोला मैं यहां पैदा हुआ था अगर पैदा हुआ तो सारी मखलूख अल्ला ताला कह रहा है पानी से पैदा किया इनसान भी आपको खेती बाड़ी, आपको अनाच, आपको तर्कारी, आपको मेवे, सारी चीज़ें पानी से, यहां तक क्या मच्छर को भी पानी से पैदा करता, जहां पानी जमा है, देखो, एक दो दिन बाद गंदा पानी में मच्छर पैदा हो जाता आपकों से देख, हिंदू, राम आके तेरे को बोला, मेरी मंदिर बनाओ, राम बोला के मेरा पुतला बनाओ, राम बोला के जो है, मैं यहां पैदा हुआ था, वीडियो, आडियो, मुवी, आज, टेकनालोजी का दौर है, प्रूफ करो, मुसल्मान तू मर्द नहीं है, इंड है, सल्मान खान और शारुकान के जैसा, आमर खान के जैसा, नमशकार, बोलके, चाड़ते वन लोग हिंदूऌ की, वो है तु मुसल्मान आज का, और दुबाई वालों को दौर्यों को वालों большое नहीं, सल्मान खान को बूला रहे, शारुकान को बूला रहे, यह समझज़ र एमानतियो एमान गया आज मिडलिस का भी एमान पर नहीं है आज मिडलिस भी मैं एक बात बताता हूँ अल्ला ने सारी मखलूक को पैदा किया पानी से गोर करो ये बिना जो है माबाप की मदद से बगर बच्चेदानी से आदम आए आदम बड़े हुए के नहीं इसा आले सलम बच्चेदानी से आए उनों उन से कमतर हुए के नहीं आदम को मिना माबाब है और इसा को माँ है उनों कमतर हुए के नहीं और दुन्या में माँ के खदमों के नीचे जन्नत है बेटे के नहीं लिखावा कई नहीं मिलेगा ये हिंदू भी जानता है मुसलमान भ आते थे इसा अलिएसलाम कि खुदा हो सकते ये कुन फैंकुन हो सकता ये करने वाली जात हो सकता अरे वो मर्दी नहीं जो दो हजार साल से सामने नहीं आ सका जिसको तुम बेटा कहरे है और खुदा कहरे है वो मर्दी नहीं दो हजार साल से तुम को आके बोल सके कि जी मुझे عیسیٰ علیہ السلام हूँ मैं और मैं عیسیٰ علیہ السلام मुझे बेटा बोला मुझे बोलो मैच खुदा हूँ मुझे बोलो कुछ बोला गुंगा भेरा अंधा इसा खुदा है लानती मुसल्मान तू क्या समझेगा मेरी बात लानती एमान कमजोर तुझे क्या समझ मैं आएगा मैं रोज अल्ला के दीन की जो है खाब में एक से एक दौलत लोड़ता हूँ अल्ला ताला दो चार दीन पहले मुझे बताया के जी मुझे अच्छा याद है के मुझे कोई आके सूरे जो है फातिहा अल्हंग्जिल्या सूरा पड़ारा